अभी हमने क्या किया कि तीन नंबर को कंपेयर किया और उसमें से जो लार्जेस्ट था वो हमने फाइंड किया कंपेयर करके। अब एक इसका सबसे आसान तरीका भी हो सकता है। हाँ ये है कि बस कंडीशन मैंने लिखे है, बाकी हैश इंक्लूड मेन वो आपको खुद से करने हैं। यहाँ पे बस मैं लॉजिक समझा रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या है कि if number one is greater than number two and, हमने ये पढ़ा था लॉजिकल ऑपरेटर में, याद है, क्योंकि ये एंड है, एज अ एंड वो करता है। तो number one is greater than number two and number one is also greater than number three, यानी कि जब दोनों कंडीशन ट्रू होगी तभी ये हमारा लाइन एग्जीक्यूट होगा। तो उसी तरीके से इफ़, और यहाँ पे हमने एल्स if इसलिए नहीं लिखा क्योंकि कोई एक ही लाइन एग्जीक्यूट होगी, या तो ये, या तो ये, या तो ये। तो वैसे भी हम एल्स if लिखें या ना लिखें यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर ये कंडीशन हमारी ट्रू होगी, हाँ एक फ़र्क पड़ेगा क्या कि अगर हमारा कंडीशन, जैसे हमने क्या दिया थ्री टू फोर, तो यहाँ पे टू अब कंपेयर होगा नम वन नम टू से, num one is greater than, नहीं यहीं पे कंडीशन हमारी फेल हो गई, तो बाकी यहाँ से अब यहाँ पे आ जाएगा। Number two is greater than number one, number two is greater than number one, yes ये ट्रू है, तो फिर ये एग्जीक्यूट होगा। Number two is greater than number three, ये क्या इससे ग्रेटर है, थ्री फोर से ग्रेटर नहीं, तो ये भी फेल हो गया। अब यहाँ पे आएगा नंबर थ्री इज ग्रेटर, यानी कि four is greater than two, right correct है, और number three is greater than two, number three four is greater than three, yes, तो ये हमारा एग्जीक्यूट हो गया। अब क्या है कि एल्स if, हाँ अब ये दूसरा हम लेते हैं फोर थ्री टू, तो अब ये क्या होगा कि four is greater than number two, यानी कि four is greater than three, correct, ये सही है। उसके बाद फिर ये चेक होगा फोर थ्री नहीं नंबर वन ही, number one is greater than number two, yes, यानी कि ये एग्जीक्यूट हो गई। इसके अलावा अब ये किसी भी कंडीशन में हमारा एग्जीक्यूट नहीं होने वाला कि क्योंकि मैच ही नहीं करेगा, लेकिन ये हमारी ट्रू हो गई, ये प्रिंट कर देगा कि four is greater than four is the greatest. अब ये ट्रू होने के बाद भी ये बिना मतलब का हमारा दो ये चलेगा ही चलेगा, ये हमारी ट्रू होने के बाद भी ये कंडीशन चलेगी। तो अगर हम चाहते हैं कि नहीं एक बार अगर कोई कंडीशन मीट कर गई तो हमारा ये प्रोग्राम चले ही नहीं, तो एल्स इफ या एल्स इफ ये कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि अगर ये लाइन एग्जीक्यूट हो गई तो बाकी ये नहीं, हमारा प्रोग्राम नहीं चलेगा। उसी तरह से अगर ये एग्जीक्यूट हो गया तो ये नहीं चलेगा, तो वो अपने ऊपर है। एल्स यहाँ पे हम इंक्लूड कर सकते हैं, नहीं कर सकते, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस एक ही कि अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो भी ये चलेगी, अगर एल्स यूज़ कर लेंगे तो कोई एक ही चलेगा। तो अपने ऊपर है कि कैसे आप यूज़ करते हो, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर कोई इशू ही नहीं होगा, जैसे दिल करे वैसे आप करो।